नमस्कार स्वागते आपका निज्वल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल्थ्यागी बुलिटेंगे श्रुआत कर लेते हैं उत्रप्रदेश में जहां एक तरफ लोग कोरोना से जूज रहे हैं तो वहीं दूसी तरफ डेंगू ने भी प्रदेश में आतंक बचा दिया है लगाता उत्रप्रदेश से डेंगू मरीजों की खबरे सामने आ रही हैं वहीं आकरा में भी डेंगू आव वारल बुखा का प्रकोप लगातार जारी है जिसके चलते जिला अस्पिताल में मरीजों की लंबी लंबी कतार लगी होई है और हर रोजाना लगबग तीन हजार मरीज जिला अस्पिताल पहुंच रहे हैं जिसमें पांच मरीज डेंगू के भी भरती हैं जिनका इलाज जारी है तो ऐसे में आकरा में लगाता डेंगू आव वारल फीवर का कहर देखने के लिए मिल रहा है लगाता प्रकोप जारी है हर रोजाना भारी संख्या में जिला अस्पिताल में मरीज पहुंच रहे हैं जिनमें ज्यादा मरीजों में डेंगू की पुष्टी हो रही है उत्रप्रदेश में लगातार दबंगों का आतंक जारी है दबंग लगातार खुले आहम दबंगई कर रहे हैं ताज़ा मावला बहराईश्टी कोतवारी नगर इलाके का है जहां पर दबंग युवक ने मैडिकल स्टोर मालिक पर हमला कर दिया दबंग ने वहीं पुलिस समेट सैकोर लोगों पर भी पत्राव किया और इस सिलसे में बतारे युवक की देहशत से बहराईच में हरकम मच गया वहीं इसके साथ ही दबंग युवक के पत्राव से दो दरोगा समेट कई पुलिस कर्मी भी खायल हुए दबंग युवक के पत्राव और फायरिंग के दोराण पुलिस कर्मी मौके से भाग निकले वहीं घटना की सूचना पाकर सीओ सिटी भारी पुलिस बल के साथ पहुचे और कड़ी मशरक्खत के बाद युवक को गिरफतार कर दिया गया उप मुख्य मंतरी दिनेश शर्मा सुल्तानपूर में आईजे समिक्षब बैठक में शामिल हुए महाँ पहुचने के बाद बीचपी निताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया जानकारी के मताबिक उप मुख्य मंतरी दिनेश शर्मा सीधा लोक निर्मान विभाग के निर्क्षिन भवन पहुँचका बैठक में शामिल हुँगे और ऐसे में बैठक के तुरंद बाद वो लंबुआ विधायक देव मनेद रुवेदी के आवाज सूर्यभान पठी गाउं जाएंगे और उनके पिता के निधन पापईजन को संतमना भी देंगे तो सुल्तान पुन उप मुख्य मंतरी पहुँच चुके हैं ऐसे में बैठक में भी शामिल होंगे दिनेश शर्मा तस्वीरे देख सकते हैं किस तरह से उस सुल्तान पुर पहुँचे तो वहाँ पर उनका जोरदार स्वागत किया गया पंजाब के मुख्य मंतरी चरण जी सिंग चन्नी ने अपनी ही सुरक्षा कोले का बड़ा बयान दिया है दरसल राज्चे के अधिकारियों को उन्होंने आदेश दिया है कि उनकी सुरक्षा में कटोती की जाए मुख्य मंतरी चन्नी ने कहा कि उनकी सुरक्षा के लिए इतने सारे लोगों का होना सिलसादूनों की बरबादी को दिखाता है पंजाब के नाग्रिकों के साथ रिष्टा जोड़ते हुए उन्होंने अपने आपको आम आदमी करा दिया मुख्य मंतरी ने कहा कि मेरी जान को किसी भी तरह की कोई भी खत्रा नहीं है क्यूकि मैं हर पंजाबी का भाई हूँ और एक आम आदमी हूँ पंजाब के मुख्य मंतरी चन्नी ने कहा कि मैं सभी के बीच से ही हूँ मुझे अपने भाईों से बचाने के लिए एक हजास सुरक्षक कर्मियों की फौस की जरूरत नहीं है मुख्यमंतरी ने ये बात उस वक्त कही जब वो कपूर थला के आई के गुच्राल पंजाब टेक्निकल यूरिवर्सिटी में अपना संबोधन दे रही थे उनके इस बयान के बाद वहां मौझूद सभी लोग चकित रह गए और अपने संबोधन के दुरान मुख्यमंतरी चन्नी ने कहा कि जब उन्हें जानकारी मिली तो वो आश्रे में पढ़ गए उन्होंने बताय कि कारभार समालने के बाद उनकी सुरक्षा के लिए एक हजार सुरक्षा कर्मी तेना थे उस दोरान उन्होंने कहा कि ये सरकारी संसाथनों की सरासर बरबादी है मैं ऐसा नहीं होने दूँगा क्योंकि मेरे अपने पंजाबियों से मेरा क्या नुकसान होगा मैं भी उनकी तरह एक आम आदमी हूँ देहरदून में कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गौधियाल ने दावा किया है कि उत्रखन की राजनीती में अगले 15 दिनों में कुछ बड़ा हो सकता है दरसर गौधियाल ने कहा कि बीज़ेपी के कई बड़े नेता कॉंग्रेस के संपर्क में हैं लेकिन जरूरी नहीं है कि हम सब को कॉंग्रेस में शामिल करें हम अपने पार्टी के नेताओं का हिद देख कर ही आगे की रणीती तै करेंगे क्योंकि हमारे पार्टी के नेता पांस साल से बीज़ेपी के खिलाफ काम कर रही है और इसानी अजनता के सुक दुख में शामिल हो रहे हैं इसे में उनका हिद प्रभावित ना हो इस बात का विशेश ध्यान रखा जाएगा वहीं बता दें गणेश गौदियाल ने कहा कि अगले 15 दिन में कुछ बड़ा हो सकता है उनके इस बयान से साप हो गया है कि कॉंग्रेस अपनी रनीती के तहर बीज़ेपी को कई नेताओं को पार्टी में शामिल करने की तैयारी में है हात्रस में करीब एक साल पहले हुए बलतकार और हत्याकान ने फिर सुर्क्यों में जगह बना ली है सपा Π्रमोक और पूर्ट मुख्यमंत्रीय कलीज श्यादर की बयान बानसी के بाद अभीन आद्मी के प्रमोक चंधरशे कर हात्रस में पेड़ित परिवार के घर पहुंचकाए है यहां पर उन्होंने परिवार से मुलाकात के बाद उन्होंने पीड़ित परिवार के साथ रात गुजारने की बात कही और कहा कि देखेंगे कि कैसे परिवार संगीनों के जर्ग के साइड में रहता है उन्होंने कहा कि पीरित परिवार को अब भी लोग लगातार धंकिया दे रहे हैं इनका एक एक पल जर्ग में निकलता है ऐसे में मैं भी एक रात यहां रुक कर ये देखूंगा कि कैसे इस जर्ग के साल ये लोग जी रहे हैं मैं मुख्यमंत्री योगी आदितनात और हातरस डियम पर निशाना साते हुए जंद शेकर ने कहा कि पीरित परिवार को अभी तक नौकरी और मकान नहीं मिला तो ऐसे में क्या मुख्यमंत्री ने जूट बोला था या अब जिलाध्यक जूट बोल रहे हैं क्योंकि नहीं तो पीरित परिवार को की मदद प्रसाशन ने और ना ही राजिस सरकार ने की है इसके साथ ही उन्होंने पीरित परिवार की घर के बहार पड़े कूड़े को देख कर कहा किसको इखाटा कर मैं सीम और डीम हातरस को भीट करूँगा भारत में कोरोना एक्टिव केस घटका करीब तीन लाग खुच चुके हैं इसे में सु आसे मंतराले के और से शुक्रवास हुआज जाली किये गए आखरों के उन्होंसार पिछले 24 घंटे में 31,382 नए कोरोना केस सामने आ चुके हैं जबकि 318 करोना संक्मर्टों की इचान चली कई है वहीं बीते 24 घंटे में 32,542 लोग करोना से ठीक होच चुके हैं यानि की 1,400 से ज़्यादा एक्टिव केस कम हो गए हैं ऐसे में देश में सबसे ज़्यादा करोना मामले केरल से सामने आ रहे हैं बता दें केरल में कल COVID-19 के 19,682 नए मामले सामने आने के साथ ही करोना वाइरस से संक्मर्टों की कुल संख्या बढ़का 45 लाग से ज़्यादा होच चुकी है ऐसे में राज़े में 152 मरीजों की मौत के बार मरत्ख्यों की तादा 24,199 होच चुकी है और राज़े में COVID-19 के उपा उपचार दीन मरीजों की संख्या एक लाग साथ हजादाश है वहीं बता दें कुरोना महमारी के श्रुआट से लेकर अब तक कुल 3,35,95,000 लोग संक्मर्ट होए हैं और इसमें से 4,46,366 लोग की जान जा चुकी है लेकिन अच्छी बात ये है कि अब तक 3,28,48,000 लोग ठीक भी हुए हैं और देश में कुरोना अक्टिव केस की संख्या करीब 3,00,000 है कुल 3,162 लोग अभी भी कुरोना वायरस से संक्मर्ट हैं जिनका इलाज़ चर रहा है जर्मन सरकार के क्लाइमेट प्रूफिंग प्रोजेक्ट के अंतगर रिश्केश विधान सभा में पहले चरण में 462 से ज्यादा करोड रुपे की लागत से 180 किलोमीटर सिवर लाइंग पिछाई जाएगी साथी इस में पंपिंग स्टेशन और स्टीपी प्लांट निर्मान का काम भी होगा पतादी विधान सभा ध्यक्ष प्रेंट चरंडर ग्रवाल ने कहा कि इस योज़ना की रूप में रिश्केश विधान सभा शेत्र को एक बड़ी सौगात है बेराज माग हिस्तेट कैम कारहाले में गुरुवार को विधान सभा ध्यक्ष प्रेंट चरंडर ग्रवाल ने पेजल निगम के उच अथिकारियों के साथ बैठक की और बैठक में इस सीवर योज़ना के निर्मान कारों की कारवाई के संबंद में अतिकार्गों ने विधान सभा ध्यक्ष को विसार से चानकारी थी मिना जबाध ध्यक्ष ने बताया कि जर्मन सरकार के क्लाइमिट प्रूफिंग प्रजेक्ट की तरफ से ये योजना को सुख्रती मिल चुकी है जिसमें जर्मन सरकार की के फडबलू संसा और भारा सरकार के पीच लोन एक्रिमेंट भी हस्ताक्षरित हो चुकी है जो शहर और कुछ ग्रामिन शेत्र को मिला गए है सिवरेज योजना बहुत पहले से प्रस्तावित थी और अनेकों बार इसके बारे में मैं अधिकारे से बातचीत भी कर चुकों हूँ और लगातार इनका नुसरोमण करने के बाद आज मैं मुझे खुशी है इस बात की कि के FW के अंतरगत ये रिशिकेस नगर की और ग्रामिन शेत्र की जो ये शिवरेज योजना है इसकी लागत आज की तारिक में 462 क्रोड और तिराणवे लाख रुपया है और इसकी जो पुल लंबाई है वह 170 किलमेटर है जिसमें आपका नगर निगम शेत्र जिसमें आपका ग 30 आने वाले सालों के लिए इसका जो है लिजाईनी की गई है आज की तारिक में इसमें एक लाग 35,933 की जनसंक्या को कवर कर रही है और आने वाले टाइम पे जब ये पीस वर्सों बाद एक अनुमानित जो हमारा जनसंक्या उस समय दो लाग 20,000 और 379 होगी और इसमें आस्ता बत्पेर आवा सिविकास में बनना है लागि कमपनी प्रबंदन की तरह से जो सी तरह का लाग बयान इस मामले में अभी तक सामने नहीं आया है वहीं ग्राम प्रधान हाट राजेंद भट वालों का कहना है कि ग्रामीन कंपनी के निर्मान कार्यों में हमेशा सयोग देती रही है और विकास के साथ खड़ी रहती रही है ऐसे में गाउं के 90 फीज़ी परिवारों ने विस्थापन कर लिया है ताला लगाया था ताला तोड़के मेरे अपना खर्चा रखा था उसमें 30,000 रुपिय रखे थे बैंक से बार बार कौन जा रहा हूं आख नहीं देखता हूं इसलिए मैंने एक ही बार लेके 30,000 रखे थे उसमें कि खर्चा होते रहेगा बैठा हूं घर में और पैसे भी नही मेरी मिशेश को भी पाउं पकर के हाथ पकर के ऐसी घची डग या पत्थरों में और मेरे को भी जबकि मेरी दादी की तित थी और मैं अपनी दादी की तित नहीं कर पाया अंदर सारे पसाचन के लोग और ये लेवर उन्होंने ऐसे बेजिये जूते में जो मैं नहीं कर पा तो नहीं थी जाने की और फिर इन्होंने जो टैम दिया था कि तीन अक्टूबर तक हम समिती कमेठी बनाएंगे उसके बाद जो भी बारता होगी उसके बाद हम जाते या रुखते जो भी यह बात करते लेकिन उससे पहले ही हमको इस तरह की इस गटना से गुजरना पड़ा मकान सामान सोना चांदी पैसे सब पता नहीं का है क्या है हम नहीं जानते मैं पुराने कपडे से बटे कपड़ों से यहां गोपेश्वर आई हो गले मेरा एक बगस रमी रम भरे है मेरे को एक बगस रम है तीन लाक्य जेवर हैं और दो लाक एस रखे थे मेरे अंदर और इसी के साथ इस बुलेटन में फिलाल कर इतना ही आप देखते रहें नियूस वोलिंटिया